नमस्कार दोस्तों, मैं आपको देखिए यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे हेडिंग पड़ी हुई है Helping Verb, सहायक क्रिया जिसको बोलते हैं। इस Helping Verb के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ कि कितना आसान होता है इसे याद करना और समझना। बस क्या है कि कभी-कभी अगर किसी से पूछा जाए कि बारह Tense की पूरी Helping Verb बताओ तो उसे Helping Verb पूरी तरीके से आता नहीं है, वो बता नहीं पाता है। तो मैंने देखिए इसको एक फार्मूले के तहत कितना आसान कर दिया है। इस आसान मतलब इस फार्मूले से आपको बहुत आसानी से जो है आ जाएगा। देखिए यहाँ पे हमने पूरे तरीके से Present का चारों भेद यहाँ लिख दिए हैं, Present के चारों भेद हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे Past का Past के भी चारों भेद सेम वही होते हैं, इसलिए मैंने Present का देखिए चारों लिख दिया है। और यहाँ देखिए Past का भी वही चारों है, Past का भी चारों भेद लिख दिया है, सेम वही इसमें भी होते हैं। और ये देखिए हमने Future का भी, Future का भी यहाँ चारों लिख दिया है, आप देख सकते हैं। नंबर एक पर इंडिफिनिट है, नंबर दो पर कंटिन्यूअस है, नंबर तीन पर परफेक्ट है और नंबर चार पर परफेक्ट कंटिन्यूअस है। ये देखिए आपको सब पूरा बारह Tense आपको दिखाई पड़ रहे हैं, यानी Present का चारों भाग, Past का चारों भाग और Future के चारों भाग आपको दिखाई पड़ रहे हैं। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ Helping Verb. अब देखिए जैसे पहले यहाँ लिखा हुआ है कि Present में जो होता है, Present की पहचान हाँ से होती है, मैंने आपको पहले वाली वीडियो में बताया हुआ है। Past की पहचान था से होती है, यानी हा का Past क्या हो गया, था। इसी तरीके से अगर हम इंडिफिनिट की एक Helping Verb याद कर लेते हैं, इंडिफिनिट की एक Helping Verb, यानी अगर हमको याद हो गया डू और डज, डू और डज, तो इसका मतलब Present इंडिफिनिट की जो सहायक क्रिया होती है वो डू डज होती है। तो इसका मतलब डू का Past जो होता है वो क्या होता है, डिड। यानी Past इंडिफिनिट की जो सहायक क्रिया होगी वो क्या होगी, डिड। दोस्तों देख लीजिए एकदम साफ साफ है, अगर आपको डू और डज आ गया तो इसका जो Past होता है वो क्या होता है, डिड होता है। यानी Present इंडिफिनिट की अगर सहायक क्रिया, Present इंडिफिनिट की सहायक क्रिया आपको देखिए पूरा दिखाई पड़ रहा है, हमने पूरा पूरा कवर कर दिया यहाँ पे कि इंडिफिनिट की अगर सहायक क्रिया do does होती है तो इसका मतलब Past इंडिफिनिट की सहायक क्रिया क्या होगी, डिड। इसी तरीके से अगर आप कॉन्टिन्यूअस को लेंगे तो कॉन्टिन्यूअस की जो सहायक क्रिया होती है Present कंटिन्यूअस की, वो होती है इज, एम और आर। तो आप सोचिए इज माने है तो वाज का मतलब था, यानी हाँ और था, इसका मतलब था की जो मीनिंग होती है Past कंटिन्यूअस की जो सहायक क्रिया होगी वाज और, देखिए आपको साफ दिख रहा होगा वाज और वर, यानी अगर ये है है तो ये था होगा, यानी इज का मतलब है और वाज का मतलब था।
आपको देखिए साफ साफ दिख रहा होगा कि अगर Present इंडिफिनिट की सहायक क्रिया इज एम आर है तो Past इंडिफिनिट की क्या Past Present Continuous की सहायक क्रिया अगर इज एम आर है तो Past कंटिन्यूअस की सहायक क्रिया देखिए ऑटोमेटिक वाज वर हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों याद करने की जरूरत नहीं है, केवल समझना है इसको, केवल समझ लेंगे ज़्यादा सही रहेगा। देखिए पहले इंडिफिनिट में हमने लिखा डू और डस, यानी डू जो होता है, अगर आपने याद किया डू का मतलब होता है करना, एक मुख्य क्रिया भी होती है ये, तो डू का Past ऑटोमेटिक देखिए क्या हो जाएगा, डिड. और Present Continuous में लिखा हुआ है इज एम आर, यानी इसका Past होता है वाज और वर। इसी तरीके से अगर हम लेते हैं परफेक्ट, परफेक्ट की जो सहायक क्रिया होती है वो हैज और हैव. आप लोगों ने इसको पढ़ा नहीं होगा, वैसे हैज और हैव जो होता है इसका जो Past होता है उसको हम बोलते हैं हैड, यानी Present Perfect की जो सहायक क्रिया होती है वो हैज और हैव होती है। और इस तरीके से Past Perfect की जो सहायक क्रिया हो जाएगी इसका जो Past है वो क्या हो जाएगा, हैड। अभी आगे वाली वीडियो में आप पढ़ेंगे हैज हैव और हैड के बारे में। जैसे बोला जाए कि मेरे पास पेन है यानी I have pen, अगर बोला जाए कि मेरे पास पेन थी तो बोला जाएगा I had pen, यानी इसका Past जो होता है वो क्या होता है, हैड होता है। तो Present Perfect में हैज हैव हो गया, इसका Past क्या हो जाएगा, हैड हो जाएगा। देखिए दोस्तों बहुत आसान है। Present इंडिफिनिट की सहायक क्रिया डू और डस, तो Past इंडिफिनिट की did, is M R तो यहाँ Past वाज वर, वाज वर। उसके बाद यहाँ हैज हैव तो यहाँ क्या हो गया, हैड। बहुत आसान तरीका है। अब देखिए परफेक्ट कंटिन्यूअस को आ, आ, मतलब याद करने का बहुत आसान तरीका है। परफेक्ट कंटिन्यूअस जो होता है सब में देखिए कितने आसान होते हैं। परफेक्ट कंटिन्यूअस के लिए हमने क्या कर दिया यहाँ पर, यहाँ है उतारा, यही ऊपर वाला उतार लेंगे। परफेक्ट कंटिन्यूअस में ध्यान लीजिए कि इसमें बीन जुड़ जाता है, जो ऊपर वाली जो सहायक क्रिया होती है उसी के आगे बीन जुड़ जाता है। कैसे, देखिए यहाँ पे हैज लगाया और यहाँ पे क्या जोड़ दिया, बीन। यहाँ हैव उतारा और उसके आगे क्या लगा दिया, बीन। कुछ देखना ही नहीं है, कुछ समझना ही नहीं है, बस क्या करना है कि जो ऊपर वाली Helping Verb है परफेक्ट वाली उसको नीचे लिखते हैं, उसके आगे क्या जोड़ देते हैं, बीन जोड़ देते हैं। तो देखिए कितना आसान हो गया, हैज बीन और हैव बीन। इसी तरीके से अगर हम Past में आते हैं तो Past में देखिए क्या लिखा हुआ है, हैड लिखा हुआ है। इसका मतलब यहाँ पर हम हैड उतार लेंगे और आगे क्या जोड़ देंगे, बीन। तो देखिए कितना आसान हो गया। हमने यहाँ पे देखिए लिया डू डस, नीचे आ गया is M R, do does लिया और Past इंडिफिनिट में डिड हो गया, इज एम आर तो यहाँ देखिए वाज वर हो गया, और यहाँ देखिए हैज हैव है तो यहाँ देख लिए हैड हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ उतार लिया हैज हैव, आगे जोड़ दिया बीन, इसलिए यहाँ हैव हैड उतारा, आगे लगा दिया बीन। अब देखिए ये दोनों साफ है, एकदम आसान है, क्लियर है आपका। अब देखिए ध्यान दीजिए Future में, Future में बहुत आसानी है।
Future इंडेफिनिट के सहायक क्रिया सबसे पहले हम इंडेफिनिट को लेते हैं, विल और सेल, विल और सेल, और कॉन्टिन्यूअस में आगे क्या जोड़ देंगे, विल बी और सेल बी। विल के आगे बी लगा देंगे, सेल के आगे बी लगा देंगे। अब देखिए परफेक्ट में यहाँ पे देखिए हैज हैव है, तो यहाँ पे देखिए विल के साथ क्या लगा देंगे, हैव, और सेल के आगे क्या लगा देंगे, सेल हैव. अब परफेक्ट कंटिन्यूअस में हमने आपको आइडिया बताया हुआ, तरीका बताया हुआ है। परफेक्ट कंटिन्यूअस में कितना आसान होता है याद करना कि कुछ करना नहीं है, इसमें क्या करना है कि वही सहायक क्रिया परफेक्ट वाली हम उतारेंगे, यानी जो यहाँ लिखा हुआ है विल है और सेल है, इसको उतारेंगे, इसके आगे क्या लगा देंगे, बीन, और ये सेल है यहाँ उतारेंगे, इसके आगे लगा देंगे बीन। तो इस तरीके से दोस्तों देखिए आपका पूरा Tense यहाँ पर क्लियर हो गया। Present की पूरी सहायक क्रिया अगर आप ध्यान से जैसे मैंने आपको बताया उस तरीके से अगर आप याद करेंगे, देखिए कितना आसानी हो गया। Present का भी हो गया, Past का भी हो गया, Future का हो गया। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।